Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Dear student, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक। फ्रेंड्स, अगर आप टेंथ, एलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव लेवल की एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं और आपका इंग्लिश बिल्कुल कमज़ोर है, आपका ग्रामर बिल्कुल कमज़ोर है, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप और बिल्कुल बेसिक लेवल से मैं ग्रामर पढ़ा रहा हूँ। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक आप हमारे तीनों पार्ट्स को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उसे देख लें, तभी आपको फोर्थ पार्ट बेहतर तरीक़ा से समझ में आएगा, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप आप पढ़ेंगे तो आपके लिए भी बेहतर होगा और मेरे लिए भी बेहतर रहेगा। पहले पार्ट में मैंने ओरिजिन ऑफ ग्रामर, दूसरे में letters and their sounds, third में मैंने सिलेबल्स के बारे में मैंने बताया हुआ है। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ words and their types, word क्या होता है और वो कितने टाइप के होते हैं। आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि आपको वर्ड्स नहीं समझ में आएगा तो आपको सेंटेंस समझ में नहीं आएगा, और सेंटेंस समझ में नहीं आएगा तो आपको पैराग्राफ समझ में नहीं आएगा। ये सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। समझ में आया फ्रेंड्स? तो ये काफ़ी आपको बेहतर तरीके से समझने की आप कोशिश करें। मैं सबसे पहले हम लोग इसका डेफिनेशन को देख लेते हैं कि इसका डेफिनेशन क्या होता है। A group of letters which give a complete meaning is called a word. Letters के समूह को जिसका सही सही अर्थ निकले उसी को हम लोग वर्ड बोलते हैं। जितने भी वर्ड बना हुआ है वो छब्बीस लेटर से बना हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इन लेटर्स को सही तरीका से अरेंज करके हम वर्ड बनाते हैं। जैसे देखेंगे एग्जाम्पल में यहाँ कि हमने यहाँ पे फाइव वर्ड लिया, W R I T E, और हमने इसको प्रॉपर वे में सही तरीके से मैंने इसको अरेंज किया और एक वर्ड बनाया राइट। ये भी, इसको भी अरेंज किया गया है, लेकिन इसको सही तरीका से अरेंज नहीं किया गया है, इसलिए ये गलत है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि वर्ड्स क्या होता है। देखिए, दुनिया में जितनी भी इंग्लिश बोली जाती है वो छब्बीस लेटर से इंग्लिश बोली जाती है। चाहे जितने भी ग्रामर में आपका डिक्शनरी में वर्ड्स हैं, जितने भी इंग्लिश है, वो सब छब्बीस लेटर से होता है। और इस छब्बीस लेटर से मिला करके बनते हैं कम से कम लगभग छः लाख वर्ड बनते हैं।
सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ तो ये है कि इसमें हर साल एक हज़ार नए वर्ड्स डिक्शनरी में ऐड होते हैं और इसीलिए मैं हमेशा बोलता रहता हूँ कि आप इंग्लिश से हमेशा अपडेट होता रहें, वर्ड से हमेशा अपडेट होते रहिए, क्योंकि आपको तभी पता रहेगा कि कौन सा वर्ड नया आ रहा है, कौन सा वर्ड जा जा रहा है। जैसे मोबाइल आपका पुराना हो जाता होगा तो देखे होंगे कि हमेशा उसमें सॉफ्टवेयर अपडेट करने का ऑप्शन आता होगा, हमेशा अपडेट आता रहता है, तो ताकि वो स्मूथली चलता रहे। तो इन the same way आपको यही काम करना है। नॉर्मल इंग्लिश बोलने के लिए आपके पास कम से कम पाँच हज़ार वर्ड होना चाहिए। पाँच हज़ार वर्ड अगर आपके पास है तो आप दैनिक डेली लाइफ में जितनी इंग्लिश बोली जाती है उतना इंग्लिश आप बोल लेंगे, आपका काम चल जाएगा। लेकिन अगर आपको बेहतर इंग्लिश बोलना है तो उसके लिए आपके पास कम से कम बीस हज़ार वर्ड्स होने चाहिए, तब एक आप स्पीकर बन पाएंगे, वक्ता बन पाएंगे। लेकिन अगर आपको प्रभावशाली वक्ता बनना है, इफेक्टिव स्पीकर बनना है, तो उसके लिए आपके पास चालीस हज़ार वर्ड्स होना चाहिए। फोर्टी थाउजेंड वर्ड्स अगर आपके पास होंगे तो एक आप बढ़िया इफेक्टिव स्पीकर आप बन जाएंगे। समझ में आया फ्रेंड्स? अब मैं बात करने वाला हूँ काइंड्स ऑफ वर्ड्स की। वर्ड्स कितने टाइप के होते हैं? देखिए, there are eight kinds of words. Words आठ टाइप के होते हैं। पहला noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। आठ टाइप के वर्ड्स होते हैं। All type of words are known as word classes और पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये जितने भी वर्ड आपको दिख रहा है इन सभी को पार्ट्स ऑफ स्पीच या वर्ड क्लासेस के नाम से हम लोग जानते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच को तो बहुत पहले से हम लोग जानते हैं, थोड़ा सा नया एक वर्ड मैंने वहाँ पर डाला हुआ है वर्ड क्लासेस, तो ये थोड़ा सा नया हो सकता है। और इस पार्ट्स ऑफ स्पीच को दो भागों में डिवाइड किया गया, यानी यानी इन आठों वर्ड को दो भागों में डिवाइड किया गया। पहले को open classes बोलते हैं और दूसरे को closed classes बोलते हैं। जैसे अगर आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो यहाँ मैं आपको समझा दे रहा हूँ, ध्यान देंगे। जैसे टोटल वर्ड को आप एक बॉक्स में रख दीजिए और और हर एक एक वर्ड को दो भागों में डिवाइड किया गया। जैसे वर्ब को दो भागों में डिवाइड किया गया है, उसी प्रकार से नाउन को, एडजेक्टिव को, एडवर्ब को, सबको दो भागों में। तो पहला है आपका open classes और दूसरा है आपका closed classes. समझ में आ गया है आप? चलिए open classes का डेफिनेशन हम लोग देख लेते हैं। These are classes of word which are always open to change. अब देखिए ये वर्ड कौन से वर्ड होते हैं open classes वाले, ये हमेशा बदलने के लिए रेडी रहते हैं। किसमें बदलने के लिए रेडी रहते हैं? न्यू वर्ड are formed, और ये नया वर्ड्स बनाते हैं वाइल Old one drop out of use. और जब नया वर्ड बन जाता है तो पिछले वाले का प्रभाव खत्म हो जाता है। The open classes are noun, verb, adjective and adverb. तो open classes कौन कौन सा हो सकता है? नाउन, जिस वर्ड को नाउन बनाया जा सके, वर्ब बनाया जा सके, एडजेक्टिव बनाया जा सके और एडवर्ब बनाया जा सके। यानी कि नाउन से वर्ब भी बने, एडजेक्टिव भी बने, एडवर्ब भी बने। समझ में आया? या फिर यहां से देखिए, एडवर्ब से एडजेक्टिव बन जाए और एडजेक्टिव से वर्ब बन जाए, या फिर वर्ब से एडजेक्टिव बन जाए, तो वैसे ही वर्ड को open classes बोला जाता है। जैसे एक वर्ड लीजिए यहाँ, जैसे सक्सेस, सक्सेस आपका नाउन है और इसको वर्ब बनाना है, तो यहाँ पर वर्ब बनाया गया है, वर्ब होगा तो सक्सीड हो जाएगा। इसी को आप बना सकते हैं एडजेक्टिव और इसी को बना सकते हैं आप एडवर्ब। समझ रहे हैं? तो ऐसे ही वर्ड जिसका नाउन, वर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब बन सके उसी को open classes बोला जाता है। It is called content और लेक्सिकल वर्ड। इसको कंटेंट और लेक्सिकल वर्ड भी बोला जाता है। समझ में आया फ्रेंड्स? इसको विस्तार रूप से मैं आपको जब पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाऊंगा तो इसको बेहतर तरीका से मैं आपको समझाऊंगा कि नाउन कैसे बनाया जाता है, वर्ब कैसे बनाया जाता है। समझ में आया? अब हम लोग पढ़ेंगे क्लोज क्लासेस कि क्लोज क्लासेस क्या होता है। देखिए, close classes are pronoun. Close classes आपका होता है pronoun, determiners, preposition and conjunction. क्यों होते हैं ये? Because there are no such addition और डिलीटेशन फ्रॉम देम। क्योंकि ये वर्ड जो है इसमें कोई नया वर्ड्स लेटर्स जोड़ने से आपका नाउन नहीं बनता है, वर्ब नहीं बनता है, एडजेक्टिव नहीं बनेगा, एडवर्ब नहीं बनेगा। इसीलिए ये open classes में नहीं होते हैं, ये क्लोज क्लासेस होते हैं। जैसे आप समझने की कोशिश करें, जैसे प्रोनाउन है आपका, ये आपका ही एक प्रोनाउन है और इसमें आप एस को ऐड करेंगे तो ये वर्ब नहीं बनेगा, ये एडजेक्टिव नहीं बनेगा। समझ में आ गया? जैसे डिटरमाइनर्स है आपका वन और मेनी, तो वन में अगर आप एस लगा देंगे या ई को हटा देंगे तो ये आपका वर्ब बनेगा, कभी नहीं बनेगा। मेनी में अगर आप एस लगा देंगे क्या ये आपका एडजेक्टिव बन जाएगा? नहीं बनेगा। प्रीपोजिशन ए आपका सेम है, आप इसमें से एक वर्ड हटा देने से या एक कोई भी वर्ड लगा देने से, ये आपका एक लेटर लगा देने से या एक वर्ड हटा देने से ये आपका वर्ब और एडजेक्टिव नहीं बनने वाला है। तो इसीलिए ये open classes नहीं है, इसे हम closed classes कहते हैं। समझ में आ गया है आप? चलिए, these word contain structural word, और इस वर्ड को हम लोग स्ट्रक्चरल वर्ड्स कहते हैं। क्यों कहते हैं structural? That contribute to the grammatical structure of the sentence, क्योंकि इस वर्ड से सबसे ज़्यादा हेल्प मिलता है ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर बनाने में।
जैसे आपको आप देखेंगे पिछला जो मैंने आपको बताया उसका यूज स्ट्रक्चर बनाने में उतना नहीं होता है। सबसे ज़्यादा हम यूज किसका करते हैं, प्रोनाउन का यूज करते हैं, आपका डिटरमाइनर्स का, प्रीपोजिशन का यूज करते हैं, उसका भी यूज होता है, लेकिन उसके इसके तुलना में उसका यूज बहुत कम किया जाता है। समझ में आया फ्रेंड्स? अगर आज का वीडियो अगर आपको समझ में आ गया हो और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें और अपने दोस्तों को पास शेयर करें, थोड़ा सा मेरा हेल्प करें। और इस वीडियो को देखने के लिए thanks for watching.